Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अगर हम रेगुलर face massage नहीं करते तो हमारा जो फेस है कुछ इस तरह से दिखने लगता है। अगर आप एवरी डे मसाज करेंगे तो आपके फेस पे अमेजिंग चेंजेस आपको नज़र आएगी। हमारा जो फेस है वो खिला खिला सा नज़र आता है और एकदम फ्रेश लगते हैं हम, क्योंकि जो भी थकान है हमारे फेस पे सबसे पहले दिखता है। तो एवरी डे आप मसाज करेंगे तो ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से रहता है, चेहरे पे एक ग्लो रहता है, साइन रहता है। तो डेली पाँच से दस मिनट टाइम निकाल के आप ज़रूर मसाज कीजिएगा अपने फेस का। तो यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको ले लेना है ऑयल। जो भी ऑयल आपको सूट करता हो, कुमकुम आदि ऑयल हो गया है, ऑलिव ऑयल हो गया है, जॉनसन बेबी का जो ऑयल है वो मेरी स्किन पे बहुत ज़्यादा सूट करता है। तो आपको जो भी ऑयल आपकी स्किन पे सूट करता है, कोकोनट जो वर्जिन कोकोनट ऑयल होता है वो भी हमारे फेस के लिए बहुत अच्छे रहता है। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप ले सकते हैं जो आपकी स्किन को सूट करता हो। तो यहाँ पर मैंने अपने फेस पे बहुत अच्छे से ऑयल लगा लिया है और जो फर्स्ट मसाज है वो हम यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं। अपने जो लाइन से लेके आपको पूरे अपने नेक को कवर करते हुए नीचे की तरफ डाउन में जाना है। तो इस मसाज को हम करेंगे फाइव टाइम राइट साइड और फाइव टाइम हमें लेफ्ट साइड करना है। सेम मसाज आपको करना है। अब दूसरी तरफ भी हम इसी तरह कर लेते हैं। इसे जो हमें क्या करना है, जो लाइन से लेके जाना है ईयर तक, ईयर के कॉर्नर तक, और सीधा आपको नीचे लेके आना है अपने हाथों को। तो इस तरह से आप फाइव फाइव टाइम दोनों साइड कर सकते हैं। अब आ जाते हैं हम अपनी नेक्स्ट मसाज में। तो नेक्स्ट मसाज आपको क्या करना है, दोनों हाथों को आपको अपने चिन पे रख लेना है इस तरह से, और सेम करना है। पहले हमने एक एक साइड अपने एक एक हाथों से किया, अब हमें क्या करना है, दोनों हाथों से आपको मसाज करना है। तो अब जो मसाज करें वो थोड़ा सा नीचे से कर रहे हैं, है ना। अब आ जाते हैं हम अपने ईयर पे। तो टू फिंगर आपको इस तरह से सीजर बना लेना है, कैंची की तरह बना लेना है, और अपने कानों के एक फिंगर आप देख पा रहे होंगे मेरे कान के आगे और एक हमारे जो ईयर है उसके पीछे, कान के पीछे है। तो ऐसा करके आपको यहाँ पर भी मसाज करना है। आपको बहुत, अगर आप थके हुए हैं तो आपको बहुत अच्छे से रिलीफ मिलेगा। तो दोनों साइड आपको ये भी मसाज करना है। अब आ जाते हैं हम अपनी नेक्स्ट मसाज पे। तो यहाँ पर टू फिंगर आपको रख लेना है और अब डायरेक्शन में ले जाके इसे हम ख़त्म करेंगे। हल्का सा प्रेशर देते हुए आपको अपने आई के कॉर्नर पे ले जाके इसे ख़त्म करना है। हम नोज से स्टार्ट करेंगे और आई कॉर्नर में ले जाके इसे हम ख़त्म करेंगे। मैंने यहाँ पर ऑयल बहुत अच्छे से लगाया है, तो जो मेरी हैंड है, जो मेरे फिंगर है, बहुत अच्छे से स्लाइड हो जाते हैं। अगर हम कम ऑयल भी लगाते हैं अपने फेस पे तो हमारी जो हाथ है वो अच्छे से स्लाइड नहीं हो पाते हैं। तो उससे भी बहुत लोगों को रेसेस आ जाते हैं कि एवरीडे हम मसाज करें तो हमारा जो स्किन है वो थोड़े से रेडनेस आ गए हैं, तो ऐसा हो जाता है। लेकिन जब भी आप करें ना तो जो ऑयल की क्वांटिटी है वो हमेशा ज़्यादा रखें, तो आपको मसाज में बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा।
अब यहाँ पर आपको दोनों हाथों को रख लेना है अच्छे से, पूरे फिंगर की मदद से अपने पूरे चिक को कवर करते हुए ऊपर की तरफ अप डायरेक्शन में ले जाना है। और जो हमारी थंब है वो आपकी ईयर के नीचे जाएगी और जो हमारा फिंगर है वो आपके पूरे गाल को कवर करते हुए जाएगा। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट मसाज है वो आपको क्या करना है, फर्स्ट फिंगर को हुक बना लेना है। हुक बना के इसे हम अप डायरेक्शन में जाके इसे भी हम इस तरह से ख़त्म करेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये जो मसाज हम करते हैं तो हमें हमारी जो चिक है बहुत अच्छे से चबी चिक्स हो जाती है, एक शेप बन जाता है। जब जब आप स्माइल करते हैं फुला फुला सा नहीं रहता है जैसे होना चाहिए। हमारा जो चिक है शेप में जब हम मेकअप करते हैं तो अलग से यहाँ हम कंटोर लगाते हैं या फिर मेकअप में हम हाईलाइट करते हैं। तो अगर आप एवरीडे मसाज करते हैं तो ये सब आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप नेचुरली आपकी जो फेस है, जो चिक है वो ग्लो करने लगेगा, शाइन करने लगेगा। अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट मसाज जो है वो आपको टू फिंगर रख लेना है और इसे हम अपने जॉ लाइन से स्टार्ट करके अपने आईब्रो पे ले जाके इसे हमें ख़त्म करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे होंगे। इसके बाद फिर हम हम चलते हैं अपने नेक्स्ट मसाज में। ये है हमारा फोरहेड की मसाज। तो आपको पूरे फिंगर की मदद से अपने फोरहेड को दोनों हाथों से मसाज करना है। यहाँ पर जो हमारे लाइन क्रिएट हो जाते हैं, स्किन लूज़ हो जाती है तो फिक्स होने लगेगा और जो यहाँ पर आपके अगर wrinkles आ गए हैं तो वो भी रिमूव होना शुरू हो जाएगा। तो हमारा जो फोरहेड का मसाज है कंप्लीट हो गया है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, जो हमारी हेयर ग्रोथ है, जो हमारी हेयर की ग्रोथ होती है वहाँ पर आपको इस तरह से फिंगर रख लेना है। दोनों साइड फिंगर रखते हुए यहाँ पर हम सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे, पूरा कवर करते हुए आपको पूरे ऊपर तक लेके जाना है इस तरह से। ऐसा नहीं है कि जब हम अपने हेयर की भी मसाज करते हैं तो वो जो मसाज है हमारे फेस पे वो दिखता है। अब जब भी आप face massage करें तो हफ्ते में दो से तीन बार अपनी जो हेयर हेयर का जो स्किन है, स्कैल्प है, उसमें भी आप ज़रूर मसाज करें। उसका भी जो फ़र्क है, इफ़ेक्ट है, वो हमारे फेस पे दिखने लगता है। अगर हम हफ्ते में तीन दिन अपने स्कैल्प की मसाज करेंगे तो आपकी जो आँखों के आसपास wrinkles हो गए हैं, आपकी जो चिक है वो नीचे लटकने लग गई है, उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क आपको महसूस होगा। आपको आराम तो मिलेगा ही, हेयर फॉल से भी आपको आराम मिलेगा, क्योंकि जब हम अपनी हेड की मसाज करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन वहाँ भी बहुत अच्छे से इम्प्रूव हो जाता है। तो इस तरह से फेस की मसाज करें या फिर जब भी आप ऑयलिंग करें अपने हेयर पे तो मसाज अच्छे से हेड मसाज ज़रूर लीजिएगा। बिल्कुल स्मूथली लेना है, ऐसा नहीं बाल को खींच खींच के नहीं लेना है, अपने हेयर को बिल्कुल भी नहीं खींचना है, हार्म नहीं पहुंचाना है। आपको सिर्फ अपने स्कैल्प की मसाज करना है। सर्कुलर मोशन में हम यहाँ पर मसाज करेंगे। अगर आप ऑयलिंग नहीं कर रहे हैं तब भी आप अपनी हेड की बहुत अच्छे से मसाज कर सकते हैं। अपने स्कैल्प की मसाज करेंगे, आप देखेंगे आपकी अगर जो आईज़ की जो हमारी आईब्रो होती है वो नीचे की तरफ अगर लटकने लगेगी, अगर इस यहाँ पर हम मसाज करेंगे जैसे कि मैं कर रही हूँ, तो आपकी जो आईब्रो है वो अपलिफ्ट होना शुरू हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि आईब्रो नीचे की ओर जा रही है तो हम आईब्रो पे ही मसाज करें ना, अगर आप स्कैल्प पे भी मसाज करेंगे तो वो इफेक्ट आपके फेस पे वो दिखने लगेगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and thank.